106 डिग्री फ़ारेनहाइट से ऊपर तापमान वाली गाय भैंस को मरने से कैसे बचाएं। बहुत इस तरह के जो वेटरनेरियन हैं या पशुपालक हैं उनके बार बार इस तरह कमेंट्स आ रहे हैं कि सर जो हमारी जो गाय भैंस हैं उनका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई हो गया है। कहने का मतलब है कि 106 डिग्री फ़ारेनहाइट से ऊपर 107, 108 डिग्री फ़ारेनहाइट हो गया है। तो उस तरह की स्थिति में हमें क्या करना चाहिए, क्या देना चाहिए, तो आज की वीडियो के अंदर मैं पूरी डिटेल से बताऊंगा। साथ में यदि बहुत इस तरह के जो वेटरनेरियन या पशुपालक हैं उनका ट्रीटमेंट भी करवा लेते हैं और कई जो अदर इंजेक्शन है वह इंजेक्शन भी पशुओं को लगवा लेते हैं, लेकिन पशुओं का जो टेम्परेचर है वह नहीं उतर पाता है, या टेम्परेचर यदि उतर भी जाए तो वह फिर आपके पशुओं का वापस पहले की तरह आ जाता है। यानी पशु का टेम्परेचर कंट्रोल नहीं हो पा रहा है, टेम्परेचर कंट्रोल नहीं हो पा रहा है, हाई टेम्परेचर पशु ले चुका है, तो उस स्थिति में आपने देखा होगा कि पशु की डेथ भी हो जाती है। तो इसके बचाव के लिए आपको क्या करना चाहिए, किस तरह के सिम्टम्स देखने को मिलते हैं, यानी पूरी डिटेल से आपको बताऊंगा। उसी स्टेप से आपको उन इंजेक्शन का उपयोग उन पशुओं में करवाना है और आप अपने पशु को बचाना है। तो वीडियो जरूर लंबी होगी, लेकिन स्किप करके मत देखना, पूरा देखना। इस चैनल पर भी नए आए हैं या पहली बार जुड़े हैं तो पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबाएं। आपको पता है कि चैनल पर सही, सटीक और साइंटिफिक मेथड से आपको जानकारी दी जाती है ताकि आपके पशु में किसी भी तरह का कोई भी नुकसान देखने को न मिले। देखो, यदि आपके पशु का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई हो गया है, आपने टेम्परेचर पशुओं का नोट किया और टेम्परेचर नोट करने के बाद में उन पशुओं में कई तरह के जो एनाल्जेसिक या टेम्परेचर को कंट्रोल करने वाले इंजेक्शन हैं उन पशुओं को लगवाए। जिस तरह से आपने निमोस्लाइड, पैरासीटामोल इंजेक्शन भी लगवाया ताकि पशु का टेम्परेचर डाउन हो जाए, मेलोक्सिकैम पैरासीटामोल लगाया या अदर जो साल्ट आते हैं उनका आपने उपयोग किया, फिर भी पशुओं का जो टेम्परेचर तोड़ने वाले हैं उनका उपयोग किया। लेकिन उसमें क्या होता है कि एक बार तो एक दो डिग्री फ़ारेनहाइट पशुओं का टेम्परेचर है वह टूट जाता है, लेकिन फिर पशुओं का टेम्परेचर है वैसे का वैसा हो जाता है। तब पशुपालक को सबसे ज़्यादा दिक्कत ये देखने को मिलती है। और जब कई बार पशु का जो टेम्परेचर जब बढ़ जाता है तो उस तरह की स्थिति में आपने देखा होगा कि कई बार जो इस तरह की डिजीज़ के अंदर हैं आपके वेटरनेरियन हैं कुछ इस तरह के इंजेक्शन लगाते हैं, लेकिन ऐसा होता क्यों है? देखो, सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यदि पशु का जो टेम्परेचर बढ़ता है तो कई बार पशु में इन्फेक्शन होने की वजह से बढ़ता है, लेकिन इन्फेक्शन इतना खतरनाक नहीं होता कि उससे टेम्परेचर 106 108 डिग्री फ़ारेनहाइट चला जाए। तब ऐसा क्या होता है कि पशु में जो ब्लड प्रोटोजोआ है, यानी ये प्रोटोजोआ जनित डिजीज़ होती है, उसकी वजह से पशु में इस तरह की दिक्कतें देखने को मिलती हैं। यानी जो प्रोटोजोआ जनित रोग यदि पशु में यदि हो गए हैं तो वहाँ पर आपके पशु में टेम्परेचर बहुत हाई हो जाता है और ब्लड प्रोटोजोआ की वजह से पशु का टेम्परेचर कभी अप कभी डाउन, यानी कभी तो आपने जैसे शाम के टाइम पर यदि आपने नोट किया तो 104 डिग्री फ़ारेनहाइट मिला, थोड़ी देर बाद में 2-4 घंटे बाद में देखा तो 106 मिला, 107 डिग्री फ़ारेनहाइट मिला, यानी टेम्परेचर है वह कंट्रोल नहीं हो पाता है, अप डाउन होता रहता है। तब ये देखना चाहिए कि ब्लड के अंदर किसी तरह का प्रोटोजोआ इन्फेक्शन हो चुका है, उसकी वजह से पशु में ये दिक्कत देखने को मिलती है।
तो इसके लिए आपको क्या करना है, देखो इस तरह की स्थिति से यदि आपके पशु में ब्लड से संबंधित या प्रोटोजोआ से संबंधित डिजीज़ है उनसे बचाना है तो आप अपने पशुओं को साफ सुथरी जगह पर रखना है, यानी साफ सुथरी जगह पर रखना है। पशुओं का जो जहाँ पर भी बांधते हैं वहाँ पर गंदा नहीं होना चाहिए, यदि स्थान है साफ होना चाहिए। और किसी भी तरह की जो एक्सटर्नल पैरासाइट हैं जैसे टिक है, माइट्स हैं, जू, चिचड़, किलनी, मक्खी, इस तरह की स्थिति से आप बचाएं, क्योंकि ये रोग होते हैं इसी तरह की बीमारियों से फैलते हैं। एक्सटर्नल पैरासाइट जैसे जू है, चिचड़ है, किलनी है, मक्खियाँ हैं, इनसे एक से दूसरे के अंदर जाता है और पशु में खतरनाक होता है। तो पहले तो आप उनको दूर करें। यदि आप उस स्थान से यदि जो एक्सटर्नल पैरासाइट हैं, टिक, माइट्स, फ्लाई है, इनको यदि आप दूर नहीं करेंगे तो आप इस तरह के रोग को आप अपने पशुओं में कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। आपको इस बात का ध्यान में रखना है। तो इसके लिए आपको क्या दूर करना चाहिए, इसके लिए बहुत इस तरह की जो दवाइयाँ आती हैं वहाँ पर आप रखें और जहाँ पर भी आप अपने पशु को बांधते हैं वहाँ पर भी आप अच्छा साफ़ सुथरा रखें और पशु को अच्छा साफ़ सुथरा खाना खिलाएं, जिससे कि आपके पशु में किसी तरह की प्रोटोजोआ जनित रोग ना हो। तो उसकी वजह से कई बार पशु में टेम्परेचर वो हाई हो जाता है। जब पशु का टेम्परेचर हाई हो जाता है तो उसमें कई बार इंजेक्शन, जिस प्रकार से बेरिनिल इंजेक्शन लगा दिया, जिस तरह से प्रोजोमिन इंजेक्शन लगा दिया, या डायमेनिचिन एचुरेट है या डाई एचुरेट है, ये साल्ट के इंजेक्शन यदि पशु में लगा देते हैं फिर भी पशु में क्या होता है कि एक से दो दिन तो पशु में दिखता है कि पशु का टेम्परेचर कंट्रोल हो गया है, लेकिन फिर पहले की तरह ही बन जाता है। यानी उन इंजेक्शनों से भी पशु का टेम्परेचर है वह डाउन नहीं हो पाता है, तब उस स्थिति में पशु की स्थिति खराब हो जाती है। लेकिन जो भी मैं इंजेक्शन बता रहा हूँ वह इंजेक्शन सिर्फ और सिर्फ आप अपने वेटरनेरियन के द्वारा ही आपको लगाना है। इस चैनल के अंदर जो इस वीडियो के अंदर मैं जो आपको बता रहा हूँ ये आपको सिर्फ नॉलेज के लिए बता रहा हूँ, क्योंकि इस तरह के इंजेक्शन है वह यदि आपका वेटरनेरियन ही डिसाइड करता है कि उसकी डोज कितनी है, डोज अप या डाउन उसकी करनी है, उस तरह के केस के अंदर वह लगाना है। पशुपालक तो भूल कर भी इस तरह की कंडीशन में इन इंजेक्शनों का उपयोग भूल कर भी नहीं करना चाहिए और नए वेटरनेरियन है वह भी सही डायग्नोसिस करके ही इस तरह के इंजेक्शन है उनका उपयोग करना चाहिए। तो देखो मैं इंजेक्शन की बात कर रहा हूँ, वह इंजेक्शन है जिस प्रकार से Butazyad injection जो आपको दिख रहा है, Butazyad injection जिसके अंदर साल्ट आता है ब्यूफ्राक्योन, जिस प्रकार से ये जेनिक्स का आता है, यानी ये ब्यूटाजाइड है, जिस प्रकार से ब्यूटालेक्स है, इस तरह के इंजेक्शन है जिसके अंदर साल्ट आता है ब्यूफ्राकोन। यानी जो इस साल्ट का जो आपको दिख रहा है इस साल्ट का अच्छे ब्रांड का होना चाहिए, अच्छे ब्रांड का उसी का ही इंजेक्शन आपको इस तरह के केस के अंदर उपयोग करना होता है, क्योंकि इस तरह की बीमारी के अंदर पशु का एक तो जो ब्लड है वो पतला हो जाता है, एकदम पतला। यदि आप ब्लड निकाल करके देखते हैं वेन से तो आप जैसे हाथ पर डालते हैं तो वह पतला पानी सा उसके अंदर रहता है, तो ब्लड भी पतला हो जाता है, तो पशु के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक होता है। तो इस तरह के केस के अंदर आपको ये ब्यूफ्राकोन साल्ट का इंजेक्शन उस पशु को लगवाना है, वह भी आपके वेटरनेरियन से इसकी डोज होती है एक एम एल पर 20 K G body weight only intramuscular, deep intramuscular ये इंजेक्शन लगता है। कहने का मतलब है ये इंजेक्शन सिर्फ और सिर्फ मांस में लगता है। ये इंजेक्शन न तो आप इसको इंट्रावेनस लगा सकते न सबकट, ये दोनों रूट से आप कभी भी इस इंजेक्शन को न लगाएं। यदि इंट्रावेनस लगा दिया तो तुरंत पशु की डेथ हो जाएगी। तो ये सिर्फ इंट्रामस्कुलर लगाना है। इंट्रामस्कुलर भी आपको सिर्फ और सिर्फ मिड नेक में, यानी गर्दन में, बीच जो मिड नेक होती है यानी गर्दन में आपको इस इंजेक्शन का उपयोग लगाना है। पुट्ठू में भी आपको इस इंजेक्शन का उपयोग नहीं करना है। पुट्ठू में भी यदि आप लगा देंगे तो पशु में दिक्कत हो जाएगी, पशु बैठ जाएगा, खड़ा नहीं हो पाएगा। तो इस तरह का आपको ध्यान में रखना है। तो ये सिर्फ मिड नेक में लगाएं और दोनों साइड लगाएं आप। जिस तरह से यदि आप जिन पशुओं का बॉडी वेट जाता है तो पच्चीस एम एल लगा रहे हैं तो वहाँ पर आप साढ़े साढ़े बारह एम एल दोनों साइड लगा दिया, बीस एम एल लगा रहे हैं, चार सौ के जी का पशु है तो दस एम एल इस साइड लगा दिया, दस एम एल इस साइड लगा दिया। ये एक इंजेक्शन सिर्फ सिंगल डोज आपको, ये सिंगल डोज आपको उस पशु को लगानी है। ये इंजेक्शन चाहे आपका पशु प्रेग्नेंट हो, नॉन हो, सभी तरह के पशु के लिए सेफ रहता है, लेकिन डोज एक लगानी है। ये लगाने के बाद में आप कुछ इस तरह के सिम्टम्स देखने को मिलेंगे। इसमें कई बार पशु क्या होता है कि पशु को चक्कर भी आते हैं, मुँह से पानी भी आता है, नाक से डिस्चार्ज भी आता है, इस तरह के सिम्टम्स भी आपको देखने को मिलते हैं। लेकिन उस स्थिति में घबराना नहीं चाहिए। पशुपालक को कहें कि आप तीन से चार दिन तक आप इस इंजेक्शन का असर उसके शरीर में रहता है और उसके बाद में बेस्ट रिजल्ट पशु में देखने को मिलता है। चार दिन बाद में भी यदि पशु को रिजल्ट नहीं मिल पा रहा है तो आप अपने वेटरनरियन को दिखाएं, वही डिसाइड करता है कि उसके बाद में क्या करना है। लेकिन तीन से चार दिन के बीच ये इंजेक्शन कभी भी रिपीट नहीं होता है, उसके बाद में ये रिपीट होता है। वह भी आपका वेटरनरी डिसाइड करता है कि रिपीट करना है या नहीं। और इस तरह के केस के अंदर आपको उसको सपोर्ट थेरेपी के उत्तर भी आयरन टॉनिक आपको देना है। आयरन का इंजेक्शन कभी भी आप इस तरह के केस के अंदर साथ में नहीं लगाएं, अन्यथा पशुओं की मौत हो सकती है। ये ध्यान में आपको रखना है। यानी फील्ड के अंदर इस तरह के केस के अंदर बहुत ज़्यादा ध्यान रखा जाता है किस तरह की दिक्कत है। हाँ, जिस प्रकार से सार्कोफिरोल है, इस तरह की टॉनिक है, वो आपको जो बांट या दाना मिश्रण दे रहे हैं उसके साथ मिक्स करके चालीस से पचास ग्राम पर डे के साथ दे सकते हैं, जिससे कि पशु जल्दी रिकवरी ले ले। तो ये एक अकेला इंजेक्शन इस तरह के केस के अंदर आप अपने पशु को ठीक कर सकते हैं। इसी तरह से यदि आपके पशु में किस तरह की डिजीज़ है उनके नीचे से कमेंट्स में लिखकर उसके अंदर वीडियो दीजिए। तो वीडियो जितना हो सकता है शेयर करें, इसी तरह से वीडियो देखते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।